अलो स्टूरेंट्स वेलकम तो दिस यूटूब चैनल है टूड़े वी आ गोंग तो कंटीनिव विद इनोवेटिव फाइनेंशल सर्विसेज इसे पहले हम लोग ने इनोवेटिव फाइनेंशल सर्विसेज का इंट्रोड़क्शन किया था किस तरह का उनका फीचर्स होता है इसके बारे में हमने डीटेल स्टरी किया अभी हम लोग आगे टाक्टरिंग और फॉर्फेटिंग यह आगी कोंसेप्स के ओपर फोकस करेंगे तो लेट स्टार्ट विट फैक्टरिंग एंट फॉर्कास्टिंग बट आफ्टर वाचिंग इस वीडियो डोंट फर्गेट त ओ्टों चैस्न आपे हूंट वे ठाकूरिंग और फॉर्कास्ट ऌर्न फैकरश्टिंग खर फॉर्कास्तिंग इस इस्टार आगinkं है फॉर्ंड वेज एंगेस्ट एंगे स्टार फॉर्टRO च्रिंबट बटक्तिंग झाल वीज़ूर्टिंग we must understand the concept what we did earlier so we introduce our innovative financial services their importance then we cover objectives of the functions of financial services like mobilization and allocation of savings selection of projects and monitoring performance of industry provide for efficient and effective payment such kind of objectives and functions already we have covered then we study the characteristics of our innovative financial as we can understand their their intangibility we cannot see in touch feel but there is a value there is amount then inseparability we cannot separate them with variability dominance then we cover the constitutes of financial services like financial assets equity and debts markets then financial markets and financial institutions that financial market cover forex foreign exchange market capital market money market credit market and this capital market and money market further divide into primary and secondary market primary we had studied that about the new issue market we can say new issue market market and there after we studied the opportunity and threats we discuss it uh intensively what sort of opportunities are there for financial service market and threats then financial markets details problems of financial service sectors what sort of problems will be there of how to face them we studied that now we are going to start with factory and forecasting so two different types of financial receivables when it comes to receivable I would like to recall you that we have to tell you that we have to know that we have to know that we have to know the मुझे डीटर्स बिल एकसेप्ट करके ड्रॉव ड्रॉवर एकसेप्ट करके उसको वापस करें सिग्नेचर करके दे तो वह बिल्स रीषेवेबर होजाता है चो हमारे लिए अकाउनिक टर्मिलाजिस में डेटर्स अन बिल्स वर को हम दोख रीषीवेबर बोलेगे सो यहाँ पर इस लिए मैंने आपको कस्टमर जो डेटर बन जाता है और वहीं आगे जलके बिल्स होता है इसके बारे बात किया अभी हमारे कस्टमर से पैसा आने का रहता है लगे फ्युटर में अने का रहता है तो समझों हमने बिल्स ड्रॉ ख्याथ तीन चार पाट महने के लिए ऐसे केस में हमें इमिडियेटली पैसा चाहिये और एक पको को डिसकाउटिंग किया था सो वो एक अडिशनल हमारे लिए फाइनेशल सर्विस था सो फैक्टरिंग में और यह सब चीजों में फरक क्या है तो फैक्टरिंग इस फंड वेस्ट फाइनेशल सर्विस वीच प्रोवाइड रिसोर्स तू फिनांस रिसीवेबल यहां पे किस च क्या होता है कि हम लोग करके देंगे आप टेंशन मतलों कि आपका रिसीवेबल का रिकलेक्शन जो है उसका जिम्मेदारी उठाने का काम भी फॉर्ट फैक्टरिंग किया है इडिन वाल्स दा आउट्राइट सेल आफ रिसीवेबल आट डिसकाउंट टू फैक्टर टू बात करें तो हमारे जो रिसीवेबल से सपोस हमें जितना भी क्रेट सेल्स किया है उसमें जो डेटर्स और इसका जो भी अमॉन होता है सब्सक्राइब हम लोग किसी और से कलेक्ट करेंगे वह फैक्टर है यह तुम्हारा टेन लैक्टी ताउजन देनो फिप्टी ताउजन डिसकाउंट वह वसुल करने का जिम्मदारी हमारा भी विल डू दाट टिंग्स सो इस तरह से रिसीवेबल को बेच देना हमारे जो रिसीवेबल से उ प्रफिटिंग में करना है बट फॉर्फिटिंग जो होता है एक्स्पोर्ट रिसीवेबल मतलब हमने जो एक्सपोर्ट किया था बाहर के देश में तो वहां के जो कस्टमर्स है जो आउट आफ कंट्री वाले उनसे रिसीवेबल से अग्सक्राइब करने वाले जो हमारे एक क्लाइंट एक्सपोर्ट और उसके लिए हमें ओ और इंटरनेशनल इंटर में चाहिए तो इंटरनेशनल इंटर में इस पनता है वर्फिटिंग विदाओट रिकोर्स प्रूहिं अभी यह रिकोर्स नॉन रिकोर्स क्या होते बाद में एक चार्ड दिया है हमारे सामने जहां पर आप देख सकते हो एक कस्टमर है लेफ्ट-एं सब्सक्राइन में दिख रहा है यहां पर क्लाइंट में मतलब हमारे लिए सेलर्स ने बेचा नॉर्मली जब बेचा जाता है तो कस्टमर से साइन करके उसका इन्वाइस पॉपी ले लिए एक नॉर्मल हम लोग चाहिए अभी यहां पर आ गया फैक्टर अभी फैक्टर के सब्सक्राइब करने का काम इतना रुपे का बिल इतना रुपे का सेल्स हमने किया है जिसका पैसा आने का माद कि सब्सक्राइब को मिल जाएगा मतलब हमें फंड का सपोर्ट मिलेगा यह जो भी कंप्लीट होगा यहां पर हमने बिल सब्सक्राइब किया तो यह फैक्टर जो है वो कस्टमर के पीछे पड़ेगा और कस्टमर से क्लेक्शन करना स्टाट करेगा जैसे इसके आपने बिल्स आएगा इमिडिएटली फैक्टर विल पे 80% अफिट तो देक्लाइंट एंड फैक्टर मूव तो देक्स्टमर से वो क्लेक्शन करेगा और फाइनली बैलेंस आमन्ट पेड़ेगा प्लाइंट को इस तरह से डिज पृच छर्ण करेगा ऑने ंपम शेगा ट रसके इस इसके टाइंटा गाइनली शफित बEEक लिट एन आप्टर संस्टर पेस्ट और गईंट डिट परन टेपक्रवाली इजिस हैं बीस हैं आम ए saya क्या करेगा लिक्वालन ए स 파ंटर इम ऑकर प्रिए टक्र आयंटक्रवा एं and move to the customers for recovering the receivables and thereafter he paid the balance amount to the client this is what the factoring mechanism we can understand in this way now the types of factoring what sort of factoring we can conduct so there are five types of factory one is recourse and other is non-recourse of course it may be opposite of that same then advanced maturity factoring then full factoring disclose and undisclosed factoring domestic and export or cross-border international factoring so let's start with one by one the first factoring is called recourse and other is non-recourse factoring so in this what we need to understand that recourse factoring credit risk is with client in india what does it mean suppose the collection is not possible the customer is bankrupt or customers there will be the bad dates that bad date risk is lies with the client the seller seller to sell or whatever he will be risked that lies with the client in records factoring non-recourse factoring credit risk is with factor factor bad dates हो तो हमारा जीमेदर देंशन मत लो पाई ह्रीकावर करने का काम हमारा यहां पे क्या हो जोता है नॉन रिकोर्ट करते वगग फैक्टर्स के उपर रिस्पॉन्स लॉड़ा आ गया तो फैक्टर पूरा वसुली के चक्कर में रहता है तो कभी-कभी के साथ हमारे साराप होने के चांसे से की हमने किसी को इपॉइंट क目前 री में एक्स्ट्रा और तौ मिसेंट चार्ज ब्याएफ को करते हैं इंडिया में एक्ध मुक्स युक्य से महीं एक्जाम पॉइंट ऑफ्यूм एडवांस एड मैचुरेटी फैक्टरिंग ये दो टरी के फिस समझते हैं एडवांस एडवांस दे देना जैसे कि आपने परसेंट पैसा दे दिया जैसे कि फैक्टर के आपने बील्स आ गया इन वैसिस आ गया है इमिडेटली ही पेड 80,000 तो उसका सिंपल मतलब यह है 25-90 परसेंट के रेंज में एडवांस इस पेड के जाते हैं एंड बैलंस और कलेक्शन तो यहां पर एडवांस इस पेकरते हैं वक्त हाइर इंटरेस्ट मिल जाता है देन माचुरिटी फैक्ट्ट माचुरिटी वर्ड का मतलब ही हमें समझना आता है जहां पर बील्वांच जब मैचुरिटी होगा तो उसको कलेक्ट करके तुम्हें पेक करेंगे नॉमिनल कमिशन चार्ज यहां पर फैक्टर बहुत नॉमिनल कमिशन चार्ज करते हैं सो हमारे लिए अडवांस यह होता है हमारे पास इमीदिएटटलिंस का पैसे आ जलिए आंदा है ऑल्टिंवर थेंटर सवे शल्स करने का हैं हमारा नकल जाता है वह कृंद एक तरह का चुक फैक्टरिंग का एरिया उस सारे के सारे उस फूल फैक्टरिंग में कवर हो जाते कि कालेक्शन का काम भी हम करेंगे लेजर मेंटेंगे चाहिए चाहिए फैनांस भी करके देंगे देन डिस्क्लोज अन डिस्क्लोज अन डिस्क्लोज इकना दिखाना ओपन भी ओट इस ख्रोषिक वाजनां उन इंवाइस ईप पहसे पाइका नाम धिस्विल किया जब नाम नहीं लिछा होए ग्ली कर सका बारा लिक्रीज करें लाइस दिस्क्लोष फैक्टरीम्य एक सप्रोंड इंटरनाशनल लेवल का जो ट्राजिशन रहेगा उस वक्त अगर एक्सपोर्टर और इंपोर्टर के केस में हमने फैक्टर से पॉइंट किया रिटर रिटर रिस्क लाइज हमारे लिए जो कलेक्शन अगर नहीं हुआ वह बैंडेट्स हुआ तो वह रिस्क है क्लाइंग का सेलर का नॉन रिकोर्स में वह रिस्क ले लेता है क्लाइंट का रहता है मतलब सेलर का रहता है एडवांस में हमने देखा था कि आपको इमिडिएटली सेवेंटी परसेंट का अमोंड मिल जाता है और कुछ जो में पर मिलेगा उट इस फुल फैक्टरिंग में सारे एरियास कवर के जाएंगे इवन सेल्स लेजर अडिनिस्ट्रेशन और शॉट टम फाइनस भी डिस्क् में हमारा चैल्स इंपॉर ऐइंपोर्ट चैल्स कि तो मेंस्टिक मतलब हमारा विकूर्ट्ट कांड्रीर एक्स्पोर्ट मतल Inhale Oluse echo उसका ति इस वरला फाइफ 10 फाटों पसेञ़ को नाँ का administration करता है provision of collection facility to collection facility provide करता है हमारे customers से then financial trade bills understand करता है credit control जो पर काम करता है advisory services देता है कि कौन सा customers better है कौन सा customer recovery के बारे में उनको रहे देता है उनके financial position देखके भी किसके साथ देल करना चाहिए बता सकता है then there are a few advantages and disadvantages of factoring advantages के simple बाश्या में immediate cash flow आपको immediate के पैसा मिल जाता है आपको collection के लिए receivables की पीछे पढ़ने की जुरूत नहीं तो you can focus on business operations and growth आप अपने business का growth करने के काम कर सकते हो rather taking a follow-up from the customers customer के पीछे पढ़ो और सेल किया है तो हमने सेल करने के लिए जो दो महिना वेस्ट किया रिकावरी करने के तीन महिना जाएगा तो वह काम मत करो तो better you focused on your business operations and growth then evasion of bad dates yes bad इट को निकालने के लिए bad dates कम करने के लिए हमें यह factor का का काम होता है क्यूंकि factor is taking follow-up और कभी कभी हमने अगर नॉन रिकोर्स वाला यह लिया है फैक्टरिंग का कंडिशन सर्विस तो उस वक्त हमें बैंडेट्स का रिस्क भी नहीं रहेगा quicker arrangement of finance immediate cash flow quicker arrangement no requirement of collateral और कोई security रखने की ज़रूत नहीं है आपने जो इनवाइस दिये वही अपने आपने securities है वही इतने रुपे का collections करना है so that is becoming the security or collateral sales not loan yes definitely हमारे लिए कोई लोन नहीं फैक्टरिंग करते बाग्त हम लोग क्या करते हमारे receivables को सेल करते हैं ना कि कोई लोन लेते हैं यह पॉइंट बहुत इंपोर्टेंट है हमेशा अप्धी टैप questions के लिए प्रिपेर रहना चाहिए हमें कि फैक्टरिंग इस असे लोन लोन लें customer analysis we can do the customer analysis what sort of customers are there with us हमारे customers का financial position और उनका पेमेंट का order को समझने की कोशिश हो सकते हैं competitive pricing बहुत अच्छा pricing हम लोग maintain कर सकते हैं reuse current liabilities definitely हमारा अगर recovery बर receivables amount अच्छा रहेगा तो हम लोग current liability भी कर सकते हैं तो हमारे लिए जादा टाइम पास नहीं रहेगा then useful to small businesses of course so small businesses को finance करा करने के लिए अच्छा पॉश्ट इस वर्डवांटेजिस नाओ देर आर सम डिसद्वांटेजिस फर्स्ट वन बनेगा possible harm to the customer relationship definitely जब लोग नॉन रिकोर्ट में जाते हैं जहां पर रिस्क जो होता है तो फैक्टर कस्टमर से वसूली करना चाहता है ऐसे सरगंद्सित में कस्टमर के साथ हमारा कि कस्टमर के साथ उसने में किया मिठा बात करके नहीं कर रिकोरी किया तो कस्टमर रिलेशन्शिप खराब होने का चांस का इमेज खराब होने का चांस इस पॉन्स के लिए तकलीफ हो सकता है यह सब्सक्राइब और एक काम बढ़ गया सब सारे चांस को फैक्टरिंग का फैसिलिटी नहीं प्रवाड करते जिस कंपनी का रिपूटेशन अच्छा है उसी के साथ दीर करते तो जिसका वेचेरी का रिपूटेशन नहीं है उसको बेनिफिट नहीं मिलता है तो यह लिमिटेशन से यहां पे जो पैसा है वो रिसीवेबल्स का है रिसीवेबल्स जो है वह शौट टम होते है विदिन एप वन यह के होते है तो पैसा नहीं मिलेगा एक साल के अंदर का जो है उसका बाद में बात करें सो देर विल बी नो चाल्स आप फंडिंग पर कैपल लिक्स मिटेशन इक्जांप पॉंट आफ यू आपको फैक्टरिंग और फोर्फेटिंग के बीच में डिस्टिंग्विश आ सकता है बेसिकली आपका जो आइडिया है फैक्टरिंग और फोर्फै को समझा जरू है हम्ने जो फैक्टरिंग में किया था इंट इन अर्रेंजमेंट ररी सीवेबल इंटो डुले लेडी चैश पैश सेल किया और उससे कैश कलेक्ट लिया और फोर्फेटिंग इजये पिट फ़ेटर पर्शेस ऍलेम और एक्स्पोर्ट और की वहाँ से पर्चिस क्लेम ने ले लैं टो में ट chilli मैं टरीइश में सिर्फ नहों सब्सक्षा den midnight forfeiting is 100% finance can be provided so forfeiting में number of percentage ज्यादा है letter of credit there is no need for factoring factoring में कोई letter of credit की ज़र्वत नहीं है क्योंकि वो domestic transaction ज्यादा करता है forfeiting requires letter of credit then records and non-recourse records जो है factoring में have records to sellers in case of default by buyers अगर buyers में कोई default किया तो उसके लिए records है fact forfeiting में कोई records फैसले ने export जोफ़ इस continuing in secondary market factoring does not provide scope for discount discounting in the market as only 80% finance factoring में कोई discounting का तरी का निया तरी का निया forfeiting provides scope for the discounting the bill in the secondary market कि की due is 100% finance services of sales or single sales factoring may be a financing a series of sales involved bulk trading बहुत सारे ट्रेडिंग्स के लिए factoring होता रहता है forfeiting only a single shipment is financed अंदर याद रखो क्योंकि हमने अलग-अलग country में अगर shipment तो एक shipment के लिए एक फैक्ट फोर्फेटिंगा क्लाइंट के बारे में वेरास फैक्टरिंग में हम लोग कितने भी बिल्स के लिए मैंनी सेल्स के लिए एक फैक्टर रख सकते हैं नाउ इस वर दो ट्रैंजेक्शन्स अफ फैक्टरिंग एंड फोर्फेटिंग तो वाट वी कन अंडरस्टैंड इस पार्ट इस इसके आगे हमारा बिल्स डिस्काउंटिंग वाला एरिया शुरू होता है हम लोग को बिल्स काउंटिंग अल्रेडि हमने 12 स्टैंडर में अडिस्टैंड किया था यहां पर हम लोग फिर से रिफ्रेश करने के लिए और थोड़ा बात करें यह ड्रॉवर मतलब हमारे लिए सेलर है जिसने मतलब के स्टमर को ग्रेट प गूटि council को इनिशल ट्राइशंट में बायर सेलर का रिलेशनशिप ता यह जो सेलर था उसने बायर को क्रेड़ टुद करें बीचने के विए से उनके बीश में डेटराष क्रेटर्स का रेलेशनशिपट बन गया अब यह जो और यह जो बन जाता है यह तो अम लोग एच्ञेक्शना इमीडियर पेमिंट के लिए बैंक जाके उसको डिसकांटिंग करते बैंक से ड्रोबर पाइसा ले लेता है और बैंक की सदिर में चिस दिन मैचूरीति ए उस दिन डूडेट पे डा से मतलँ नवारे कस्टमर से मांगता है अगरूं पैसा देत था C पे उसको उनर बोलते हैं नहीं देता है .. तो नहीं देता है तो बैंक हमारे पास वापस आएका और हम से वाफा हम के पांस जाएंगे जिस में एक से उता है किया एक सेप्ट करके वापस कांश जो है यह पास दे दिया हमने और बैंक से फंड ले लिया पैसा ले लिया बैंक को बोला future date पे आप maturity पे उसको बिल को present करो और cash receive करो immediately बैंक ने जब maturity period आ गया उस वक्त acceptors के सामने बिल present करके पैसा collect किया तो matter will be close लेकिन अगर बैंक को पैसा नहीं मिला तो बैंक हमारे पास वापस आएगा हम हमारे कस्टोमर के बाद जाएगे वह हमें समझना पड़ेगा उसका डेफिनेशन से अलड़े अमने फैक्टरिंग के बारे में बताया था यहां पर देते बहुत सारे सकते हैं बिल डिसकांटिग में अप जिशका बिल डिसकाउट करना चाहिते उत्रे इंदिक में पूरा कर राकिए लिए हैं सो एड़ाइस सिंग में क्या होता है एटी परसेंट उपार्टी होता है यहां पर जो पार्टी होता है यहां पर ट्रॉवर डॉविन पेवाला पाठी जो नियुक्त के पास आ जाता है वे डैंक के पास लेगा कोई राइट नहीं को प्रक्टरी जब फैक्टर इस यूसफूल फॉर लाज बिसनेस बहुत बड़े बिजनेसे स्मट बिजनेस के लिए बिल्ली सकॉनिग है तरीका है बिल्ली सकॉनिंग में बैंक उसमें नहीं दिया तो हम आपसे लेंगे वहराज फैक्टरिंग में बाता है रिकोड्स फैक्टरिंग में क्लाइंट इसके और नॉन रिकोर्स फैक्टरिंग में खुट्ट फैक्टर बुलेगा वही मनों प्रमेंट करेंगे तो पूरा रिकवरी का सुआ्क्ट जो आट तो दिजेंड़ त्री पार्ट वी एकंटिडर बिक्टरींच निएंग बिल्सकाउटिन तो अंडेस्टंग इनुवर्टी इन्वर्टी फिनेंशल सार्टेस्ट अगले लेक्टर्स में हम लोग मर्चंट बांकिंग या बाकी सब अडियास कवर करेंगे and i hope this much part is clear to all of you and let's solve the quiz in the description box all the best thank you